नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, इस सिलसिले में घोषणा की गई थी हमारे देश के वित्त मंत्री के द्वारा इस साल के बजट में, और अब कैबिनेट ने भी अप्रूवल दे दिया है इसके लिए। देखो, अभी तक क्या होता था, एसएससी अलग से एग्जाम कंडक्ट करती थी वेरियस पोस्ट के लिए, रेलवे अलग से एग्जाम कंडक्ट करती थी, और बैंकों में पोस्ट फिल करने के लिए आईबीपीएस के द्वारा अलग से एग्जाम कंडक्ट किया जाता था, एसबीआई के द्वारा अलग से एग्जाम कंडक्ट किया जाता था। लेकिन अलग-अलग एग्जाम देने से कैंडिडेट्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता था। काफ़ी बार तो देखो जो डेट्स थी वो क्लैश कर जाती थी, अपॉर्चुनिटीज़ कैंडिडेट्स के लिए कम हो जाती थी, दूर दराज के इलाकों में जाके पेपर देना, अलग-अलग एग्जाम के लिए फीस भरना, और इवन ये जो रिक्रूटमेंट एजेंसीज थी उनके लिए भी खर्च काफ़ी ज़्यादा आता था हर एक एग्जाम के लिए पेपर कंडक्ट करना। तो इसलिए सरकार ने सोचा क्यों नहीं इन सभी पोस्ट के लिए एक ही एग्जाम कंडक्ट हो, जिसका नाम होगा कॉमन एलिजिबल टेस्ट सीईटी। इस एग्जाम के फीचर्स क्या होंगे वो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल आप ये जान लीजिए, एक अलग से ऑर्गेनाइजेशन गठित की जाएगी, बॉडी इस्टेब्लिश की जाएगी, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी। ये जो एजेंसी है इस एग्जाम को कंडक्ट करेगी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट। हर साल ऑलमोस्ट एक लाख पच्चीस हजार पोस्ट फिल की जाएंगी इस एग्जाम की सहायता से, और अनुमान के मुताबिक ऑलमोस्ट 2.5 करोड़ यानी 2.5 करोड़ लोग इस एग्जाम को लेंगे हर एक साल। अब फीचर्स की बात कर लेते हैं कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के। हर साल देखो दो बार ये एग्जाम कंडक्ट होगा। ग्रेजुएट लेवल पे अलग एग्जाम होगा, जो प्लस टू पास हैं उनके लिए अलग से एग्जाम होगा, और जो टेंथ पास हैं उनके लिए अलग से एग्जाम होगा, और उसी के अकॉर्डिंग वेरियस पोस्ट को फिल किया जाएगा। क्योंकि देखो कुछ पोस्ट ऐसी होती हैं जिनके लिए दसवीं पास होने की आवश्यकता होती है, कुछ ऐसी पोस्ट होती हैं जिनके लिए बारहवीं पास अनिवार्य है, और कुछ पोस्ट ऐसी होती हैं जिसके लिए ग्रेजुएशन अनिवार्य है। तो ये जो टेस्ट होगा अलग-अलग क्लासेस के लिए अलग-अलग होगा। करिकुलम सेम होगा इस टेस्ट का।
एक और खास बात, 12 मेजर लैंग्वेजेस में ये टेस्ट कंडक्ट होगा। अभी तक देखो जो ये जॉब्स के लिए एग्जाम कंडक्ट होते थे ये हिंदी और इंग्लिश में होते थे, बट ये common eligibility test 12 major Indian languages में कंडक्ट होगा। इसके लिए पूरे इंडिया में हज़ार के आसपास सेंटर्स होंगे। तो आमतौर पे एक शिकायत अभी ये रहती है कि एग्जाम्स के लिए जो सेंटर हैं अर्बन एरियाज में होते हैं, तो गाँव गाँव के लोगों को ज़्यादा परेशानी होती है, उन्हें शहरों की तरफ जाना पड़ता है, ट्रांसपोर्टेशन पे काफ़ी खर्च आता है। देखो देश के हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक सेंटर होगा और ज़्यादा फोकस होगा देश के 117 एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स पर, मतलब वो डिस्ट्रिक्ट्स जो बैकवर्ड हैं उन पर ज़्यादा फोकस होगा। इसके बाद ये भी कहा जाता है कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, ये फर्स्ट लेवल टेस्ट होगा कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट करने के लिए। देखो इस बात से तो ऐसा लगता है जैसे जो कैंडिडेट्स इस टेस्ट को क्लियर करेंगे उसके बाद एक और भी टेस्ट कंडक्ट हो सकता है। बाकी सरकार डिटेल्स जब जारी करेगी तब पता लगेगा, लेकिन इस बात से तो यही जाहिर होता है कि कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट करने के लिए ये फर्स्ट लेवल टेस्ट होगा। और जो स्कोर है कैंडिडेट्स का वो देखो तीन साल तक मान्य होगा। जब तक एज लिमिट फुलफिल होती है कैंडिडेट की, वो मर्जी कितनी बार इस टेस्ट को दे सकता है और जो स्कोर हासिल होगा वो तीन साल तक मान्य होगा। OBC, schedule caste, schedule tribe, इन कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए जो एज रिलैक्सेशन होती है वो इस टेस्ट में भी एप्लीकेबल होगी। इसके बाद बात अगर हम करें नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी की, जो इस एग्जाम को कंडक्ट करवाएगी, इसको देखो एज ए सोसाइटी रजिस्टर किया जाएगा सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के अंतर्गत। और इसके जो चेयरमैन होंगे वो देखो secretary to government of India rank के अधिकारी होंगे। इस एजेंसी में रिप्रेजेंटेशन होगी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज की, ministry of finance, department of financial services, SSC, RRB, IBPS, इन सब की रिप्रेजेंटेशन होगी इस एजेंसी में। सरकार ने अभी फिलहाल ऑलमोस्ट 1500 करोड़ का फंड जारी किया है ताकि ये एजेंसी अपना कामकाज कर सके आने वाले तीन सालों के लिए। देखो बेस्ट प्रैक्टिसेस और स्टेट ऑफ आर्ट टेक्नोलॉजी यानी मॉडर्न टेक्नोलॉजी को अपनाया जाएगा इस एजेंसी के द्वारा सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए रिक्रूटमेंट को कंडक्ट करने के लिए। तो ये हमने बात की बेसिक डिटेल्स की। अब हम बात करते हैं एडवांटेजेस की। देखो आप खुद एक एस्पायरेंट हो, इस एग्जाम के क्या-क्या फायदे होंगे आप आसानी से ड्रा कर सकते हो।
खास करके ग्रामीण इलाकों के जो कैंडिडेट्स हैं उनको शहरों में नहीं जाना पड़ेगा एग्जाम देने के लिए। यूपीएससी देखो कितने दूर दूर सेंटर देती है। हालांकि यूपीएससी के अपने कंसर्न्स हैं, उनको लगता है कि अगर बड़े शहरों में सेंटर होगा तो एग्जाम कंडक्ट करना आसान है, ट्रांसपेरेंसी बरतना आसान है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सेंटर्स में एग्जाम अगर कंडक्ट होता है तो लोकल लेवल पे चीटिंग को रोकना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। ये यूपीएससी के कंसर्न्स हैं, लेकिन दिक्कत तो होती है। जैसे कल टेलीग्राम में एक न्यूज़ शेयर की थी, एक फादर 105 किलोमीटर साइकिल चला के अपने बेटे को लेके आया एग्जाम दिलवाने के लिए, क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन है, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है, तो हर एक डिस्ट्रिक्ट में एग्जाम कंडक्ट होगा तो इसके फ़ायदे तो होंगे ही। फीस भी बार बार नहीं पड़नी भरनी पड़ेगी कैंडिडेट्स को, अलग अलग एग्जाम्स के लिए अलग अलग फीस भरनी पड़ती है, तो फाइनेंशियल बर्डन काफ़ी पड़ता है। हर साल दो बार एग्जाम कंडक्ट होगा तो कैंडिडेट्स अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सकेंगे। स्कोर की जो वैलिडिटी है वो तीन साल तक रहेगी, तो एक बार एग्जाम देने के बाद कैंडिडेट कुछ दूसरे क्षेत्रों में भी संभावनाएं तलाश सकता है, क्योंकि उसको लगेगा कि एक बार तो एग्जाम ये क्लियर हो ही गया तो वो स्कोर तीन साल तक चलेगा, तो उसी एग्जाम के पीछे नहीं बैठा रहेगा कैंडिडेट। ट्रांसपेरेंसी ज़्यादा आएगी। इसके बाद नेक्स्ट एडवांटेज, कैंडिडेट्स देखो एक ही पोर्टल पे जाके वेरियस जॉब्स के लिए रजिस्टर करवा सकेंगे, और जो एग्जाम डेट्स क्लैश कर जाती हैं काफ़ी बार, उसकी समस्या भी दूर हो जाएगी। रिक्रूटमेंट साइकिल का जो टाइम है वो कम हो जाएगा। काफ़ी बार देखो कुछ एजेंसीज जो हैं एक एक साल का वक्त लगा देती हैं पूरा साइकिल को कंप्लीट करने में। देखो यूपीएससी वक्त लगाती है, उसके अपने इश्यूज हैं, क्योंकि मेंस जो एग्जाम होता है उसमें लिखना पड़ता है, लेकिन एसएससी, आईबीपीएस इन एग्जाम्स में इवन जो टीयर टू होता है, दूसरा लेवल होता है, वो भी ऑब्जेक्टिव टाइप का होता है ज़्यादातर एग्जाम्स में, और इंटरव्यू तो इनका कंडक्ट होता ही नहीं है, यूपीएससी तो इंटरव्यू भी लेती है ना, तो लेकिन ये एजेंसीज भी एक एक साल का वक्त या फिर उससे ज़्यादा का वक्त लगा देती हैं पूरे साइकिल को कंप्लीट करने में। नेक्स्ट, एग्जामिनेशन पैटर्न में भी स्टैंडर्डाइजेशन आएगा। ये देखो एस्पायरेंट्स के लिए बड़ी समस्या है। रेलवे का एग्जाम होगा उसमें अलग पैटर्न होगा, आईबीपीएस का एग्जाम होगा उसमें अलग पैटर्न, एसएससी का एग्जाम उसमें अलग पैटर्न। <coughs> सॉरी, और काफी बार तो आपके आस पड़ोस में आपने ये कहते सुना होगा लोगों को, अरे यूपीएससी की तैयारी कर रहा है तो स्टेट पीसीएस का एग्जाम तो निकाल ही लेगा या फिर एसएससी का एग्जाम तो निकाल ही लेगा। अब उनको कौन बताए कि सिलेबस सबका अलग-अलग होता है। एक काम देखो वैसे सरकार के द्वारा ये किया जा सकता है, यूपीएससी जो सिविल सर्विसेज के लिए अभी टेस्ट कंडक्ट करती है उसी के थ्रू वेरियस स्टेट्स में सिविल सर्विसेज की पोस्ट को फिल किया जाए।
समझ गए? तो वो कैंडिडेट्स जो स्टेट पीसीएस का भी टेस्ट देना चाहते हैं और सिविल सर्विसेज का भी देना चाहते हैं, उनको दो दो टेस्ट नहीं देने पड़ेंगे। एक ही टेस्ट में अगर पीछे की रैंक आती है तो वो उसके पास चांस रहेगा स्टेट पीसीएस में सिलेक्ट होने का। खैर, सरकार इस बात को नहीं मानेगी, ऑफकोर्स स्टेट्स भी नहीं मानेंगे। स्टेट्स तो हमेशा से ये चाहते हैं ना, हमारे राज्यों में जो सिविल सर्विसेज के लिए कैंडिडेट्स का चयन हो वो हम ही करें, क्योंकि फिर वो उसमें करप्शन कर सकते हैं, अपनी तरफ से प्रोसेस को मॉड्यूलेट कर सकते हैं, उनके वेस्टेड इंटरेस्ट हैं। खैर, नेक्स्ट आर्टिकल में कुछ कंसर्न्स भी बताए जाते हैं। सबसे पहला कंसर्न ये है, गवर्नमेंट जॉब्स कितनी कम हैं। एक साल में सिर्फ एक लाख पच्चीस हजार पोस्ट के लिए ये एग्जाम होगा। गवर्नमेंट जॉब्स देखो कम हैं और ये एग्जाम सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब्स के लिए होगा, स्टेट की जॉब्स के लिए नहीं होगा। हमारे देश में रेलवेज और डिफेंस सेक्टर ये टोटल गवर्नमेंट जॉब में सिर्फ 14% कंट्रीब्यूट करते हैं। ज्यादातर जॉब्स तो स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा प्रोवाइड की जाती हैं, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट की जॉब्स फिल नहीं होंगी इस एग्जाम की सहायता से। नेक्स्ट, काफी बार देखो ऐसा होता है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पोस्ट तो काफी खाली होती हैं, लेकिन उनके लिए नोटिफिकेशन नहीं रिलीज की जाती। इवन ऑटोमेशन भी आता जा रहा है, तो पहले के अपेक्षाकृत जो पोस्ट हैं, सरकारी पोस्ट हैं, वो कम होती जा रही हैं। आप एक छोटा सा एग्जांपल लीजिए, रेलवेज में अब प्राइवेटाइजेशन की तरफ सरकार आगे बढ़ रही है, तो पहले के अपेक्षाकृत कम पोस्ट अवेलेबल होंगी रेलवेज में काम करने के लिए। तो ये कुछ कंसर्न्स हैं। लास्ट में कंक्लूजन में कहा जाता है, रिफॉर्म तो देखो समय के अनुसार आने चाहिए, जरूरी भी हैं, लेकिन रिक्रूटमेंट हमारे देश में ऐसा होना चाहिए जिसके लिए वेल डिफाइंड प्रोसीजर हो, वाइड पब्लिसिटी हो, मतलब ग्रामीण इलाकों के लोगों को पता लगे इस सिस्टम के बारे में, जॉब्स के बारे में, ओपन कंपटीशन हो और किसी प्रकार का कोई डिस्क्रिप्शन ना हो। कैंडिडेट सिलेक्शन की जो पूरी प्रोसेस है वो मॉडल होनी चाहिए, स्पीडली कंडक्ट होनी चाहिए, एफिशिएंटली कंडक्ट होनी चाहिए और पूरी प्रोसेस में इंटीग्रिटी को मेंटेन करना भी जरूरी है।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.